नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Navy में निकली भर्ती के बारे में। तो दोस्तों अगर आप भी Indian Navy को ज्वाइन करना चाहते हैं और आप हैं ट्वेल्थ पास, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही खास है। आपके पास में Indian Navy को ज्वाइन करने का एक बहुत बड़ा मौका है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो इस समय हम हैं Indian Navy की ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहाँ पर दोस्तों जो इनका एडवर्टाइजमेंट है वो मैंने आपको डाउनलोड करके रख लिया है। तो पूरी जानकारी देने वाले हैं इस वीडियो में इस भर्ती से संबंधित। तो ये है दोस्तों वो एडवर्टाइजमेंट जो कि Indian Navy की वेबसाइट पर दिया गया है और इसमें कौन कौन से पदों पर भर्ती निकली है, कैसे आपको अप्लाई करना है, कब से आपके ऑनलाइन अप्लाई डेट शुरू होगी, पूरी हम जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो इसको मैं जूम कर लेता हूं दोस्तों, जूम करके आपको अच्छे से दिखाई भी देगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों डेट ऑफ ओपनिंग छह अक्टूबर दो हज़ार बीस और डेट ऑफ क्लोजिंग यानी कि last date for online applications आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस, मतलब छह अक्टूबर दो हज़ार बीस से बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस के बीच में आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये जो भर्ती है दोस्तों वो ओनली मेल कैंडिडेट्स के लिए है। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं और मेल हैं और आप इंडिया में कहीं के भी रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो यह है दोस्तों applications are invited from unmarried male candidates to join the Indian Navy Academy. ठीक है, तो ये जो एकेडमी है दोस्तों इसको ज्वाइन करने के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। ये चार साल का आपका बीटेक एंट्री स्कीम कोर्स है। यहाँ पर आपके लिए दोस्तों Indian Navy में ऑफिसर बनने का सुनहरा मौका है। तो यहाँ पर जो दो ब्रांचों में वैकेंसीज निकली हुई हैं वो आपको बता देना चाहता हूँ। टोटल वैकेंसीज हैं दोस्तों यहाँ पर थर्टी फोर, जिसमें एजुकेशन ब्रांच में दोस्तों पाँच वैकेंसीज और एग्जीक्यूटिव एंड टेक्निकल ब्रांच में ट्वेंटी नाइन वैकेंसीज निकली हुई हैं। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो एज लिमिट होनी चाहिए वो बॉर्न बिटवीन दो जुलाई दो हज़ार एक से एक जनवरी दो हज़ार चार के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। ठीक है, मतलब अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ दो जुलाई दो हज़ार एक से एक जनवरी दो हज़ार चार के बीच में है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। अभी बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो अगर आप ट्वेल्थ पास हैं और आपके पास में है दोस्तों पी सी एम ग्रुप यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, और आपके पास में इंग्लिश भी होना अनिवार्य है। तो आपके पास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश, अगर आपके पास में ये चारों सब्जेक्ट हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपके इन चारों सब्जेक्ट में पचास परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए और आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं सेवेंटी परसेंट होनी चाहिए, ठीक है। अभी आता है दोस्तों यहाँ पर who can apply. तो candidates who have appeared for J E E main दो हज़ार बीस, इस लाइन को ध्यान से देखिएगा, पैरा नंबर फाइव के लिए आप ध्यान से सुनिएगा। ये बात आपने YouTube पे इससे इस भर्ती से संबंधित हो सकता है कई वीडियो देखी हो, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ये बात आपको किसी ने नहीं बताई होगी। सभी ने आपको ये बताया होगा कि टेन प्लस टू यानी कि आप इंटरमीडिएट पास हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। ये क्या है, नेवी में ऑफिसर्स की भर्ती निकली है तो ऑफिसर्स की भर्ती ओनली ट्वेल्थ पास से नहीं हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर candidates who have appeared for J E E main दो हज़ार बीस for B E oblique B Tech exam, ठीक है। तो अगर आप ट्वेल्थ पास हैं, पी सी एम ग्रुप से आपका सत्तर परसेंट मार्क्स हैं, इंग्लिश में आपके और फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में पचास परसेंट मार्क्स से कम नहीं हैं टेंथ और ट्वेल्थ में, उसके अलावा आपके लिए दोस्तों जेईई मेन में आपके लिए अप्लाई करना, जो अगर आप अपीयर किया है तभी आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। जेईई मेन दो हज़ार बीस का जो एग्जाम हुआ था उसमें बीई और बीटेक के लिए अगर आप अपीयर्ड हुए हैं तो आप उस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन आपके जो कॉल लेटर होंगे दोस्तों, जो सर्विस सिलेक्शन बोर्ड यानी कि एस एस बी इंटरव्यू के लिए, वो आपके जो जेईई मेंस में ऑल इंडिया रैंक आई होगी उसके हिसाब से आपके लिए कॉल लेटर दिए जाएंगे, ठीक है। एस एस बी के बारे में आपको बता देना चाहता हूँ। एस एस बी होता है दोस्तों सर्विस सिलेक्शन बोर्ड। इसके चार सेंटर हैं दोस्तों, इलाहाबाद में है, भोपाल में है और बेंगलोर में है, और एक जगह और है वो मुझे पता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका अगर आप इसके रिटन टेस्ट में पास हो जाते हैं तो आपके लिए चार दिन का इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो जब आपका चार दिन का इंटरव्यू होगा, अगर आप उसमें पास हो जाते हैं फिर आपका मेडिकल एग्जाम होगा, मेडिकल में अगर आप पास हो जाते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आपका promotion, pay and allowances, group insurance and gratuity, leave encashment, sport and adventure, ठीक है। ये पूरे के पूरे आपको जो भी एक कमीशन ऑफिसर के लिए नेवी में मिलते हैं वो पूरे के पूरे आपको मिलने वाले हैं। आप देख सकते हैं मैंने आपको बताया फोर डेज इंटरव्यू, ठीक है। उसके बाद में आपके ट्रेनिंग के बारे में यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों अगर आप इस अगर आप इस नोटिस को डाउनलोड करके पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। मैं इसका जो लिंक है वो अपने चैनल की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अपने Telegram Channel का लिंक, वहां से जाके आप इस वीडियो की जो ये जो पीडीएफ फाइल है इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन को, और आप पढ़ सकते हैं। अभी आपको how to apply, apply कैसे करना है, ये एक मेन पॉइंट है, इसको मैं आपको बता दूं, उसके बाद में इस वीडियो को फिनिश करते हैं, ठीक है। Candidates are to register and submit their application on the recruitment website w w w dot join indian navy dot gov dot in from छह अक्टूबर दो हज़ार बीस, ठीक है, टू बीस अक्टूबर। तो आपके लिए जो आपका अप्लाई करना है रिक्रूटमेंट वेबसाइट जिसका लिंक ये दिया हुआ है दोस्तों w w w dot join Indian navy dot G O V dot in, यहाँ पर आके दोस्तों आपके लिए अपनी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो फिलअप करना है छह अक्टूबर से बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस के बीच में, ठीक है। तो यही थी दोस्तों इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है दोस्तों। तो आप सभी ने देखा कि हमने आपके लिए Indian Navy की ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर और उसका जो ऑफिशियल नोटिस है उसको दिखाया आपके लिए। तो ये भर्ती दोस्तों बिल्कुल क्लियर भर्ती है, इसमें कोई भी आपको डरने की बात नहीं है, आप बिल्कुल इसमें फॉर्म भर सकते हैं और Indian Navy में ऑफिसर बनने का आपके पास में एक सुनहरा मौका है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।